हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का हमारे YouTube channel best notes tutorial में। आज हम पढ़ेंगे उत्तराखंड का ऐतिहासिक अध्ययन। तो चलिए शुरू करते हैं। आपका पहला प्रश्न है, किस गढ़वाल नरेश की मांग पर गवर्नर जनरल लॉर्ड हेस्टिंग्स ने गोरखों के विरुद्ध अंग्रेज सेना भेजकर उन्हें पराजित करवाया? Option A Prithvipati Shah, option B Fateh Shah, option C Mahipat Shah, option D Sudarshan Shah. तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी सुदर्शन शाह। सुदर्शन शाह का जन्म सन 1788 को हुआ था और मृत्यु सन अठारह सौ उनसठ को। गढ़वाल पर राज करने वाले उनसठ पंवार वंशीय राजाओं की सूची में पचपनवीं पीढ़ी में जन्मे रियासत टिहरी के पहले नरेश, दूरदर्शी, प्रजाहितैषी विद्वान और विद्वानों का आश्रयदाता राजकुमार सुदर्शन शाह थे। इनकी मांग पर अक्टूबर 1814 में गवर्नर लॉर्ड हेस्टिंग्स ने गोरखों के विरुद्ध अंग्रेज सेना भेजकर उन्हें पराजित करवाया। तो अगला क्वेश्चन है, गोरखों को गढ़वाल पर सन 1803 ईस्वी में राजा प्रद्युम्न शाह के शासनकाल में किसके नेतृत्व में विजय मिली थी? Option A Amar Singh Thapa, option B Hastidal Chaturiya, option C Shahjahan, option D A और बी दोनों। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी ए और बी दोनों, अमर सिंह थापा और हस्तीदल चतुरिया। तो बड़े भाई जयकृत शाह के बाद प्रद्युम्न शाह ने कुमाऊं से आकर सत्रह सौ छियासी ईस्वी में गढ़वाल की सत्ता संभाल ली, लेकिन छोटे भाई पराक्रम शाह के कुचक्र के कारण गढ़वाल की स्थिति काफ़ी खराब हो गई थी। अतः नागरिक अतः आंतरिक कलह का लाभ उठाते हुए सन सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में गोरखों ने गढ़वाल पर आक्रमण कर दिया, लेकिन लंगूरगढ़ नामक स्थान पर पराजित हो गए। प्रद्युम्न शाह ने राज्य पर पुनः गोरखों के आक्रमण से बचने के लिए पराजित गोरखाओं को प्रतिवर्ष पच्चीस हजार रुपये देते रहने का वचन दिया, जिससे वे पुनः आक्रमण न करें। लेकिन गढ़वाल क्षेत्र में बड़ा भूकंप सन 1803 ईस्वी में आया, जब आंतरिक गुटबंदी राजा पर मंत्रियों का वर्चस्व व गृह युद्ध को देखते हुए फरवरी 1803 ईस्वी में अमर सिंह थापा और हस्तीदल चतुरिया के नेतृत्व में गोरखों ने गढ़वाल पर पुनः आक्रमण कर दिया। काफ़ी मार काट किया और इसके काफ़ी भाग पर कब्जा भी कर लिया। उसके बाद प्रद्युम्न शाह ने गढ़वाल से मैदान की ओर चले गए। तो अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से नाक कटी रानी के नाम से किस महारानी को जाना जाता है? Option A Maharani Karnavati, option B Maharani Tapaswini, option C Rani Hindoria, option D Rani Avantika. तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए महारानी कर्णावती। तो अगला क्वेश्चन है, परमार वंश के किस शासक ने अपनी राजधानी चांदपुरगढ़ से हटाकर श्रीनगर में स्थापित की? ऑप्शन ए रुद्रचंद ने, ऑप्शन बी कल्याणचंद ने, ऑप्शन सी अजयपाल ने, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन सी अजयपाल ने। परमार या पंवार वंश के सैंतीसवें राजा अजयपाल के पूर्ववर्ती राजाओं के विषय में कोई ठोस ऐतिहासिक प्रमाण उपलब्ध नहीं है। अजयपाल ने अपने भुजबल से पूर्वजों के लघु राज्य को विशाल राज्य में बदलने के लिए समस्त इक्यावन गढ़पतियों को जीत लिया और गढ़ भूमि का एकीकरण भी किया। इसने अपनी राजधानी चांदपुर गढ़ से हटाकर तेरह सौ अट्ठावन ईस्वी में श्रीनगर में स्थापित की। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से चंद राजाओं का राज चिन्ह क्या था? ऑप्शन ए घोड़ा, ऑप्शन बी गाय, ऑप्शन सी तीर, ऑप्शन डी बाघ। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी गाय। कुमाऊं में कत्यूरी शासन के बाद सोमचंद के द्वारा 1020 से 1025 ईस्वी के मध्य चंद वंश की स्थापना की। प्रारंभ राज्य में केवल राजधानी चंपावत के आसपास का ही क्षेत्र सम्मिलित था, लेकिन बाद में चंद्र शासकों ने वर्तमान नैनीताल, पिथौरागढ़, अल्मोड़ा तथा नेपाल के भी कुछ हिस्सों को अपने अधीन कर लिया। चंद राजाओं का राज्य चिन्ह गाय थी, जिसे सिक्कों, मुहरों और झंडों आदि पर अंकित किया जाता था। तो अगला क्वेश्चन है, कुणिंद वंश का सबसे शक्तिशाली राजा कौन था? Option A Amoghbhuti, option B Basantdev, option C Harshvardhan, option D Lalit Sur. तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए अमोघभूति। विभिन्न स्रोतों से ज्ञात होता है कि कुणिंद जाति के जाति उत्तराखंड पर शासन करने वाली प्रथम राजनीतिक शक्ति थी। उत्तराखंड के पहाड़ी क्षेत्रों में लगभग तीसरी चौथाई ईस्वी तक इनका शासन रहा। प्रारंभ में कुणिंद लोग मौर्यों के अधीन थे। कुणिंद वंश का सबसे शक्तिशाली राजा, सबसे सबसे शक्तिशाली शासक अमोघभूति था।
तो अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से लाखा मंडल से प्राप्त शिलालेख हैं। ऑप्शन ए अशोककालीन, ऑप्शन बी कालसी शिलालेख, ऑप्शन सी राजकुमारी ईश्वरा का, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन सी राजकुमारी ईश्वरा का। देहरादून के जौनसार बाब यानी कि बाबर स्थित लाखा मंडल से राजकुमारी ईश्वरा का शिलालेख प्राप्त हुआ है। तो अगला क्वेश्चन है, कुमाऊं क्षेत्र में बौद्ध धर्म का प्रचार किसके समय में हुआ? ऑप्शन ए खसों के समय, ऑप्शन बी यक्ष के समय, ऑप्शन सी ज्ञानचंद के समय, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए खसों के समय। कुमाऊं की जातियों में खस का उल्लेख मिलता है जो कि बहुत सशक्त थी। इनमें धर्म बौद्ध धर्म में बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार अधिक हुआ। कुमाऊं में राजपूतों के प्रवेश से पहले खसों का ही प्रभुत्व था। तो अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में अनेक नाग मंदिर स्थित हैं? ऑप्शन ए गढ़वाल क्षेत्र में, ऑप्शन बी कुमाऊं क्षेत्र में। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी कुमाऊं क्षेत्र में। कुमाऊं क्षेत्र में बी नाग, बेनी नाग, धौल नाग, काली नाग, पिंगल नाग, बासुकी नाग आदि ऐसे ही नाग देवताओं के मंदिरों की उपस्थिति प्राचीन काल में नाग जाति के लोगों के निवास करने को प्रमाणित करता है। तो अगला क्वेश्चन है, महाभारत के किस पर्व में लोमश ऋषि के साथ पांडवों की बद्रीनाथ यात्रा का वर्णन है? ऑप्शन ए स्वर्गारोहण पर्व, ऑप्शन बी शांति पर्व, ऑप्शन सी वन पर्व, ऑप्शन डी विराट पर्व। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन सी वन पर्व। महाभारत के वन पर्व के अनुसार उस क्षेत्र की पुलिंद एवं किरात जातियों का आधिपत्य था। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, बाणासुर की राजधानी कहाँ थी? ऑप्शन ए कण्वाश्रम में, ऑप्शन बी ज्योतिषपुर में, ऑप्शन सी तपोवन में, ऑप्शन डी देवप्रयाग में। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी ज्योतिषपुर में। चंपावत जिले में लोहाघाट देवीधुरा मार्ग से सात किलोमीटर की दूरी पर स्थित एक ऊंची चोटी पर इस किले की लंबाई 80 मीटर और चौड़ाई 20 मीटर है। स्थानीय मान्यताओं के अनुसार इसका निर्माण बाणासुर नामक दैत्य राजा ने कराया था। स्थानीय भाषा में इसे कोट कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, पुराणोत्तर काल में गढ़वाल क्षेत्र को क्या कहा जाता था? Option A Kedar Mandal, option B Badrika क्षेत्र, ऑप्शन सी तपोभूमि, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी, तपोभूमि, बद्रिका क्षेत्र, केदार मंडल। तो अगला क्वेश्चन है, गढ़वाल क्षेत्र को वैदिक काल में किस नाम से जाना जाता था? Option A Himavant, option B Hemavant, option C Utkuru Uttar Kuru, option D Kedarkhand. तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी हेमवंत। तो अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड का प्रथम उल्लेख किस धार्मिक ग्रंथ से मिलता है? ऑप्शन ए पौराणिक ग्रंथ, ऑप्शन बी ऋग्वेद में, ऑप्शन सी ऐतरेय ब्राह्मण में, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी ऋग्वेद में। उत्तराखंड का प्रथम उल्लेख हमें ऋग्वेद से प्राप्त होता है, जिसमें इस क्षेत्र को देवभूमि एवं मनीषियों की पूर्ण भूमि कहा गया है। तो अगला क्वेश्चन है, निम्न में से अल्मोड़ा जनपद में पुरास्थल हैं। ऑप्शन ए लाखों गुफा, ऑप्शन बी लुएथाप, ऑप्शन सी पेटसाल, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो आपका सही आंसर होगा उपरोक्त सभी। यह सब अल्मोड़ा में है, पेटसाल, लुएथाप, लाखों गुफा। तो पहले करते हैं लाखों गुफा के बाद। इसकी खोज सन उन्नीस सौ अड़सठ में हुई। इसको लाखों उडियार भी कहते हैं, लाखों उडियार। यह अल्मोड़ा के बाड़े छीना के पास सुयाल नदी तट पर स्थित है। तो अब बात करते हैं लुएथाप के। लुएथाप से प्राप्त शैलचित्र में मानव को शिकार करते तथा हाथ में हाथ डाले नृत्य करते दिखाया गया है। और पेटसाल पूनाकोट गांव के बीच स्थित कफरकोट से प्राप्त नृत्यरत मानवाकृतियां कत्थई रंग से भरे हैं। तो अगला क्वेश्चन है, ग्वारख्या गुफा, किमनी गांव गुफा, मलारी गांव आदि पुरास्थल किस जनपद में है? Option A Almora, option B Bageshwar, option C Chamoli, option D Champawat. तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन सी चमोली। किमनी गांव चमोली के थराली के पास स्थित किमनी गांव में के गुफा से हल्के सफ़ेद रंग से चित्रित हथियार एवं पशुओं के शैलचित्र मिले हैं।
मलारी गांव चमोली जिले में सुदूर तिब्बत सीमा से सटे मलारी गांव में गढ़वाल विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं को सन 2002 में हजारों वर्ष पुराना नर कंकाल, मिट्टी के बर्तन, जानवरों के अंग और पाँच किलो का एक सोने का मुखावरण आदि अवशेष मिले हैं। तो अगला क्वेश्चन है, किस पुरास्थल से नीले रंग के शैलचित्र मिले हैं? Option A Kimini, option B Malari, option C Hudli, option D Petsal. तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन सी
हुडली।
उत्तरकाशी के हुडली से प्राप्त शैल चित्रों में नीले रंग का प्रयोग किया गया है। तो अगला क्वेश्चन है, आठ ताम्र मानवाकृतियों की प्राप्ति कहाँ से हुई है? ऑप्शन ए बनकोट क्षेत्र से, ऑप्शन बी ग्वारखिया गुफा से, ऑप्शन सी लाखू गुफा से, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए बनकोट क्षेत्र से। तो अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड के किस राजवंश को प्रथम ऐतिहासिक राजवंश माना जाता है? Option A Kartikeyapur, option B Katyuri राजवंश, ऑप्शन सी निम्बर वंश, ऑप्शन डी ए और बी दोनों। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी ए और बी दोनों, कत्यूरी राजवंश और कार्तिकेयपुर। हर्ष की मृत्यु के बाद उत्तराखंड में उत्पन्न अराजकता की स्थिति की समाप्ति 700 ईस्वी में कार्तिकेयपुर राजवंश की स्थापना के साथ हुई। प्रामाणिक साक्ष्यों के कारण इस राजवंश को उत्तराखंड यानी कि कुमाऊं का प्रथम ऐतिहासिक राजवंश माना जाता है। तो अगला क्वेश्चन है, प्राचीन काल में गढ़वाल क्षेत्र में कौन से दो विद्यापीठ थे? Option A Takshashila, option B Kanvashram, option C Badrikashram, option D B और सी दोनों। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी बी और सी दोनों, तक्षशिल और ओ सॉरी कण्वाश्रम और बद्रिकाश्रम। इनके बारे में हम अगली वीडियो में जानेंगे। तो दोस्तों हमसे जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye take care.